नमस्कार दोस्तों, जानो टीवी में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे चरोली की। जी हाँ, चरोली के चार चमत्कार जो बनाए चेहरा चमकाए हर बार। जी हाँ दोस्तों, चरोली का उपयोग अधिकतर मिठाइयों में जैसे हलवा, लड्डू, खीर, पाक आदि में सूखे मेवे के रूप में किया जाता है। इसका शरीर की सुंदरता कायम रखने में भी उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ इसके फ़ायदे। जी हाँ, नारंगी और चरोली के छिलकों को दूध के साथ पीसकर इसका लेप तैयार कर लें और चेहरे पर लगाएं। इसे अच्छी तरह सूखने दें और फिर खूब मसल कर चेहरे को धोएं लें। इससे चेहरे के मुहासे गायब हो जाएंगे। जी हाँ, अगर एक हफ्ते तक प्रयोग के बाद भी असर न दिखाई दे तो लाभ होने तक इसका प्रयोग जारी रखें। गीली खुजली। जी हाँ, अगर आप गीली खुजली की बीमारी से पीड़ित हैं तो आप 10 ग्राम सुहागा पिसा हुआ, 10 ग्राम चरोली, 10 ग्राम गुलाब जल, इन तीनों के साथ में पीस कर इसका पतला लेप तैयार करें और खुजली वाले सभी स्थानों पर लगाएं। ऐसा करीबन 4 से 5 दिन करें, इससे खुजली जल्दी ही ठीक हो जाएगी। चमकती त्वचा। जी हाँ, चरोली को गुलाब जल के साथ सिलबट्टे पर महीन पीस कर लेप तैयार कर चेहरे पर लगाएं। लेप जब सूखने लगे तो उसे अच्छी तरह मसलें और बाद में चेहरा धो लें। इसका, इससे आपका चेहरा चिकना, सुंदर और चमकदार हो जाएगा। इसे एक सप्ताह तक हर रोज़ प्रयोग में लाएं, बाद में सप्ताह में 2 बार लगाते रहें। इससे आपका चेहरा हमेशा चमकदार बना रहेगा। शीत पित्त। जी हाँ, शरीर पर शीत पित्त यानी शीत होने के दाढ़े या फुंसियाँ होने पर दिन में एक बार 20 ग्राम चिरौंजी, जिसको हम कह रहे थे चिरौंजी, जी हाँ, इसका असली नाम चिरौंजी, जो हम आम भाषा पर बोलचाल कहते हैं, चिरौंजी कहते हैं। चिरौंजी को खूब चबा चबा कर खाएं, साथ ही दूध में चिरौंजी को पीस कर इसका लेप करें, इससे बहुत फ़ायदेमंद होगा। यह नुस्खा शीत को तुरंत ख़त्म कर देगा और आपको इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। चरोली, जिसे हम चरोली कह रहे हैं दोस्तों, वास्तव में इसका नाम जो आम बोलचाल की भाषा में इसको हम चिरौंजी कहते हैं। जी हाँ, चिरौंजी, जिसे हम सूखा भी खा सकते हैं और मेवे मिठाइयों में भी काम में आता है। तो दोस्तों, इसी प्रकार की और रोचक वीडियो के लिए आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।